तो आज की रेसिपी के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा एक कढ़ाई में सरसो का तेल दो चम्मच उसमें डालेंगे हम एक कटोरी मुंग फली और एक कटोरी मखाने अब इन्हें हमें हलका हलका इसी तरीके से भुनना है थोड़ा सा दो मिनट के लिए जिससे ये थोड़ के तीन मिनट तक और इन्हें हम निकाल लेंगे अलग बरतन में अब हम लेंगे एक कढ़ाई में फिर से दो चम्मच और उसमें डालेंगे करी पत्ता ताला नमक एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर आधा चोटा चम्मच नमक एक चम्मच हरी मिर्च कटी हुई और इन सब को हम हलका सा चला लेंगे और उसके बार इसमें डालेंगे हम मुर्मुरे ये मैंने लग भग डेड़ सो ग्राम मुर्मुरे लिए हैं और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम ये देखिए इनका कलर काफी चेंज हो चुका है तो हमने मुंगफली, नारियल औ और मखाने हमने फ्राइ करके रखे थे उन्हें इसके अंदर अड़ कर देंगे और किशमिश भी हमारा आम की छोटी मोटी भूग के लिए टेस्टी सा नाश्ता बनके रड़ी हो चुका है लेकिन इसमें हमें एक इंग्रीडियंट और डालना है जिससे की तोड़ा और चटप आपको यह मेरी रेसिपी पसंद आई होगी मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो को जादर सजादर लाइक करें शेयर करें और कमेंट जरूर करके बताएं कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी थैंक्स फॉर वाचिंग